Welcome crypto users, एक नए शानदार Video में आप लोगों का स्वागत है। बिटकॉइन अंठानवे निन्यानवे हज़ार डॉलर के आसपास घूम रही है। सात दिन होने को आए, लेकिन अभी तक जो एक लाख का लेवल है उसको यहाँ पर तोड़ने के प्रयास में लगा हुआ है, लेकिन तोड़ नहीं पा रहा है। चार दिन लगभग हो चुके हैं मेरे हिसाब से, चार पाँच दिन। आखिर क्या रीज़न है कि मार्केट यहाँ से टूट नहीं पा रहा है? तो जैसा कि पता है कि मार्केट यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि बहुत सारे इन्वेस्टरों ने जो टारगेट है वो लगा रखे हैं और धड़ाधड़ वो टारगेट हिट होते हैं और ब्रेक हो जाते हैं, क्योंकि सबको पता है कि एक नंबर एक लाख का बहुत बड़ा नंबर है और इसके बाद मार्केट करेक्शन लेगा ही लेगा। तो कम प्राइस पर एक लाख के करीब बेच देंगे और फिर जब मार्केट गिरेगा फिर खरीद लेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखो, प्राइस यहाँ से बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँची, एक लाख मतलब निन्यानवे अंठानवे हज़ार पर पहुंची, और यहाँ पर जब सबने सेल किया तो ऑब्वियसली प्राइस फिर पंचानवे हज़ार डॉलर पर पहुंच गई। यानी कि सीधे सीधे अंठानवे निन्यानवे पर बेचो, मार्केट क्रैश होगा, पंचानवे पे फिर खरीद लेंगे। और आप देखो मार्केट किस तेज़ी से बढ़ा, चौबीस घंटे में गिरा, चौबीस घंटे में ही बढ़ गया और फिर अंठानवे पे पहुंच गया। तो यहाँ पर वही चीज़ है, कुछ लोग यहाँ पर ये देख रहे हैं कि मार्केट नीचे गिरे उस टाइम हम खरीदे इसको, और कुछ लोग ये देख रहे हैं कि एक लाख के पार हो जाए फिर हम एंट्री बना के लेंगे, और कुछ लोग जो बाहर निकले हैं वो वापस अभी नहीं आए हैं। हालांकि ये मत समझना कि बिटकॉइन इससे ऊपर नहीं जाएगा, मार्केट में ऐसी ऐसी न्यूज आई है जो, जो कि चौंका देगी आपको, मतलब चौंका देगी। ये कहा गया है कि हप, एक हफ्ते मतलब दो हफ्ते से लेके दो महीने के अंदर अंदर बिटकॉइन का प्राइस डबल होने वाला है। दो हफ्ते से लेके दो महीने के अंदर अंदर बिटकॉइन प्राइस डबल। और अभी Whales की जिस टाइप से एक्टिविटी हो रही है, कसम से दोस्तों, मतलब मार्केट कहाँ जाके रुकेगा किसी को पता नहीं है। खतरनाक तरीके से मार्केट बढ़ने वाला है। बिटकॉइन के ऊपर बात करेंगे, Whales के ऊपर बात करेंगे, क्रिप्टो मार्केट के ऊपर बात करेंगे, कुछ अच्छे कॉइन्स इस Video में बताएंगे, शिबा इनु के ऊपर बात करेंगे, सभी कंप्लीट इस Video में कवर करेंगे। एंड तक वॉच करना, Video पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और यार देखो, बड़ी मेहनत लगती है आपके लिए न्यूज़ ढूंढने में, लाइक कर दिया करो यार, लाइक नहीं आते। देखो आपका भाई आपके लिए इतनी मेहनत करता है, आपका एक लाइक जाने में कुछ नहीं जाता है। डेली Video देखा करो, डेली लाइक कर दिया करो। मेरे कुछ बंदे कम से कम 50-60% तो ऐसे लोग बनो कि डेली बेस पर लाइक करो और अच्छा सा कमेंट्स करो, कोई सवाल है तो नीचे। चलिए इसको आगे बढ़ाते हो, और अगर लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है। देखो यहाँ पर चल क्या रहा है मार्केट में। सबसे पहले तो ये बिटकॉइन का हाल देखो, इस हाल पर भी बिटकॉइन को खरीद रहे हैं कौन? Whales. यहाँ पर अगर आप देखो तो bitcoin whales snap up over 40,000 BTC।
एक लाख के लेवल के ऊपर। मतलब एक Whales है जिसने चालीस हज़ार बिटकॉइन खरीदे हैं एक झटके में। और ये जो ट्रांजेक्शन हुआ है, कुछ बताया जाता है कि छियानवे घंटे के अंदर अंदर ये जो है पूरा खेल हुआ है, छियानवे घंटे के अंदर अंदर। आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ विस्तृत खबर। बिटकॉइन Whales रिमाइंड मतलब 3.96 मिलियन यूएस डॉलर की वैल्यू के BTC यहाँ पर खरीदे गए हैं 96 घंटे में। ग्लोबल मार्केट में ये न्यूज़ इतनी छाई हुई है, अगर आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो बताया गया है कि एक लाख के लेवल के आसपास यहाँ पर जो है बड़ी मात्रा में BTC खरीदे गए हो, चालीस हज़ार BTC. मतलब हम यहाँ पर एक चालीस चार हज़ार या चालीस हज़ार रुपये लगाकर शौक हो जाते हैं यहाँ पर 3.96 बिलियन यूएस डॉलर, मतलब अरबों रुपए के BTC खरीद लिए गए हैं यहाँ पर, आप समझ सकते हो। और यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ तो ये समझो कि जो ये ट्रांजेक्शन हुआ है, ये रिकॉर्ड जो हुआ है, ये बड़ी बात यहाँ पर ये कह रहा है कि Whales संचय में ऑन चेन डेटा से ये पचा, पता चला है कि लॉन्ग टर्म धारकों ने अपने लाभ ग्रहण को बढ़ाया है और अक्टूबर की शुरुआत के बाद यहाँ पर जो है एक तरीके से एक लाख अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा BTC बेचे गए हैं। अब बेचे गए हैं अक्टूबर में, लेकिन उनको हाथों हाथ किसने लिया है? ईटीएफ के मदद से वापस खरीदे गए हैं। तो लंबी अवधि तक के लिए मुनाफा कमाने के चक्करों में यूएस स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ की मांग यहां पर बढ़ी है और उनकी तरफ से बड़ी मात्रा में जो है BTC खरीदे गए हैं। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि कुछ लोग यहां पर जो है BTC को डायरेक्ट एक्सचेंज पर बेच के और स्पॉट ईटीएफ रख रहे हैं, क्योंकि जैसे ही ट्रंप की जीत हुई ना, ट्रंप की जीत के बाद एक मार्केट में एक क्लियरेंस मिला है कि ईटीएफ के माध्यम से बिटकॉइन खरीदना ज़्यादा अच्छा है, सेफ माना जा रहा है, तो इसलिए ईटीएफ की मदद से खरीदे जा रहे हैं। अब ये बहुत बड़ी न्यूज़ है क्योंकि इस टाइप का गिरना और अचानक से खरीद लेना बड़ी बात यहाँ पर कहा जा रहा है। अच्छा, एक और बड़ी न्यूज़ यहाँ पर देखो, अब आगे क्या होगा प्राइस में, तो एक लाख के लेवल पर जाने के बाद यहाँ पर कहा जा रहा है कि बिटकॉइन देखते ही देखते अनुमान लगाया गया है कि अगले एक से दो हफ्ते या फिर दो महीने के अंदर अंदर जो बिटकॉइन है अपनी प्राइस को दोगुना डबल करेगा, यानी कि two week to two month के अंदर अंदर प्राइस एक लाख से सीधे दो लाख डॉलर यहाँ पर बिटकॉइन जा सकती है। ये एक्सपर्ट का स्पष्ट तौर पर यहाँ पर कहना है। तो आप समझ सकते हैं कि बिटकॉइन में कितना पंप, और मैं मानता हूं कि ये, ये मत देखो अंठानवे निन्यानवे पर रुक गया BTC, ये तो एक ठहराव है। एक बार ये BTC एक लाख के ऊपर गया ना, इतनी तेजी से पंप आएगा कि अगले अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर एक लाख दस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार होगा BTC. ये आप लिख के रख लो भले, जिस तेज़ी से व्हील्स यहाँ पर एक्टिव हो रही है। अब जरा इमेजिन करिए कि इतना बड़ा अमाउंट अगर व्हील्स का किसी अल्ट Coin में आ जाए तो, या सभी अल्ट Coin में आ जाए तो 3.96 बिलियन वर्थ का, तो आप समझ सकते हैं भोकाल आ जाएगा, भोकाल। और ये मैं बता रहा हूँ कि ये होगा, ऐसी एक व्हील नहीं कई व्हीलों का पैसा अल्ट Coin में आएगा, क्योंकि ये जो पाथ है ना ये चलता है बिटकॉइन में पंप, फिर इथेरियम में पंप, फिर लार्ज कैप और अल्ट सीजन। अभी जो पंप चल रहा है इन तीनों में चल रहा है। अभी अल्ट Coin में यही पैसा मूव होके इसमें आएगा, क्योंकि मैंने पहले बोला था जिनको अगर अनुभव है वो BTC और इथेरियम और लार्ज कैप खरीद लो, फिर समय आएगा इनको बेच के पैसा डबल ट्रिपल हो जाएगा, उसी ट्रिपल पैसे को फिर अल्ट सीजन में लगा देना। पर वो रिस्की था, अनुभव चाहिए उसके लिए। खैर, पर पैसा अल्ट सीजन में आने वाला है, तो हम ये कह सकते हैं कि अल्ट सीजन भी यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है जल्दी। अच्छा, ये न्यूज़ आप समझोगे, जब मैंने बिटकॉइन न्यूज सर्च किया गूगल पर तो मुझे हिंदी के बहुत सारे आर्टिकल यहाँ पर देखने को मिले। आप देखो बड़ी-बड़ी वेबसाइट और बड़ी-बड़ी मैगजीन यहाँ पर बिटकॉइन को कवर कर रही है अपने आर्टिकलों में, और क्या कह रही है कि बिटकॉइन में दस हज़ार रुपये सीधे करोड़ों हो गए हैं। मतलब बताया गया है कि कितना है ये, दो करोड़ कि बीस करोड़, बीस करोड़ लग रहा है, हाँ बीस करोड़ परसेंट से अधिक रिटर्न बिटकॉइन में, दस हज़ार डॉलर सीधे दो हज़ार अड़तालीस करोड़ रुपए हुए। अब ये न्यूज़ देखिए, ग्यारह में जिसने सौ रुपये लगाए आज वो वन पॉइंट सिक्स करोड़ का मालिक बन चुका है। यहाँ पर देखिए, if invested दस हज़ार इन बिटकॉइन टेन, आज वर्थ now become है कितना बना। तो ये बताती है कि ग्लोबल वाइज बड़ी बड़ी न्यूज एजेंसी मार्केट मतलब बिटकॉइन की न्यूज कवर करने लग गई है। अब वो बंदे आएंगे जो अभी तक बिटकॉइन से अनजान है, क्रिप्टो से अनजान है, या फिर आना चाहते हैं उनको कोई मौका नहीं मिल रहा है। अब ये जब न्यूज वो पढ़ेंगे ना, क्योंकि ऐसी ये शुरुआत हुई है, मतलब देखो इंडियन नेशनल जो रीजनल लैंग्वेज है उसमें भी आजकल न्यूज आने लग चुकी है बिटकॉइन की। क्योंकि पहले आप बिटकॉइन सर्च करो कोई सी हिंदी न्यूज़ नहीं आती थी, आर्टिकल ही नहीं छपते थे, रैंक नहीं होते थे। आज देखो कितना हुआ है, मतलब ये लोग मार्केट को फैलाएंगे, ये लोग मार्केट में बहुत बड़ी बड़ी बातें करवाएंगे। ऐसे ही यहाँ पर और भी कई न्यूज़ चल रही है बिटकॉइन को लेकर, मार्केट में बहुत ज़बरदस्त सिनेरियो चल रहा है। अच्छा, यहाँ पर कुछ अच्छे Coin मैं बता देता हूँ जिनको आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए अल्ट सीजन तो ज़रूर स्टार्ट हो गया है, कुछ दिन में ही पंप दिखेगा। यहाँ पर एक एक्स एल एम Coin के बारे में बताऊंगा, स्टेलर तेज़ी से मुकाम हासिल कर रहा है, बड़ा पंप यहाँ पर दिखा रहा है, तो इसके ऊपर आप देख सकते हैं, नज़र रख सकते हैं, बाइंग पोजीशन बन सकती है इसमें। सेकंड यहाँ पर मैं एक Coin बता रहा हूँ आपको, हेडेरा। ये भी एक अच्छा Coin की श्रेणी में गिना जा रहा है, छब्बीसवीं रैंकिंग है, अच्छा खासा पंप इसने दिखाया है। और इसी के नीचे क्रोनोस Coin को भी अच्छा Coin बताया जा रहा है।
अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और गौर करने वाली बात है, कॉस्मोस एक अच्छा Coin बताया जा रहा है और स्टेक्स ये भी एक अच्छे Coin की श्रेणी में आ रहा है। और यहाँ पर जो पुराने Coin है वो भी यहाँ पर बढ़ने लग चुके हैं, जैसे gamma coin, the sandbox coin, ये जो Coin नहीं बढ़े थे ना उसमें भी पैसा डबल कर दिया एक महीने के अंदर अंदर। The sandbox और एक और Coin है उसने भी अच्छा खासा पंप दिखाया है। ये पुराने घोड़े हैं, डिसेंट्रलाइज माना Coin, ये भी अच्छा खासा पंप हुआ है। तो इसमें जिनका दाव है ना वो भी देख सकते हैं कि शुरुआती स्टेज में ये बड़ा पंप आपको दे देंगे 600 से 700 हज़ार परसेंट। स्थापित Coin है, पंप इसमें मिल सकता है, बट ज़्यादा पंप के एक्सपेक्टेशन मत करना, पुराने घोड़े हैं, ज़्यादा दाव मत लगाना। तो ये कुछ चल रहा है सिनेरियो। I hope ये Video एंजॉय किया होगा। बहुत बड़ा bullrun आना है, तैयारी कर लो यार और चैनल सब्सक्राइब कर लो।